पाकिस्तान में बाड का कहे तूट पड़ा है एक तिहाई पाकिस्तान पूरी तरह से डूप चुका है गली मोहले पानी पानी हो गए हैं सिंद से लेकर बलुजुस्तान तक कई राज्यों में हालात बहत खराब है अब तक लगभग 1100 से जादा लोग की जान जा चुकी है तीन करोर से जादा लोग बेगर हो चुके हैं आलम यह है कि अब लोग भूग से सोने को मजबूर है पाकिस्तान को बाड से 10 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है मा संकट की इस घड़ी में पाकिस्तान को भारत की याद आई है पाकिस्तान के बित मंतरी मिफ्ता इसलाम ने एल पाकिस्तान में बार पर दुख जताया है सुंबार को ने ट्वीट किया और कहा कि पाकिस्तान में बार सुई तवाही को देखकर दुखी हूँ हम पीड़तों घायलो और इस प्रकिती आबदा से परभावित सभी लोगों के परिवार के परती अपनी हार्दिक सम्वेदना अव्यक्त करते हैं साथी सम्मान इस्तीती की सीख्द्र बहाली की आशा करते हैं टियमोदी के ट्वीट के बाद अब नई दिल्ली में सर्वोच अस्तर पर ये चर्चा शुरू हो गई है कि पाकिस्तान को मानविये मदद दी जाएगी भारत कई विकल्पों पर विचार कर भारत अगर पाकिस्तान को मानविये मदद देता है तो ऐसा पहली बार होगा जब परधान मंतरी नरेन मोदी को सत्ता में आने के बाद भारत की और से पाकिस्तान को परकितिक आपदा में मदद दी जाएगी इससे पहले कॉंग्रेस के नितित वाली UPS सरकार ने साल 2010 में बा साथ ही बेल आइकन दबाना न भूले